जो कि डब्लू पॉइंट पे पहुंच गई। हाँ, अवनी डब्लू पॉइंट पे पहुंच गई। अब डब्लू पॉइंट के बाद जहां वह आकांक्षा से मिलती है, जो कि आकांक्षा इसकी फ्रेंड है, और वो किस दिशा से आ रही थी? पूर्व दिशा से आ रही थी। दोनों का मिलन हो गया। चलिए यहाँ पर वह डब्लू पर तो पहुंच गई, और किससे मुलाकात होती है? इसकी फ्रेंड, इसकी फ्रेंड आकांक्षा से। हाँ, आकांक्षा से इसकी मुलाकात होती है। जो कि आकांक्षा थी वो किस साइड से आ रही थी? आप बोलेंगे ईस्ट डायरेक्शन से आ रही थी। अब आगे देखिए पूछा क्या गया है, बिंदु डब्लू के सापेक्ष आकांक्षा किस दिशा में है? तो जिसके रिस्पेक्ट में पूछा जाए वहां से आप बस एक एरो लगा दीजिए, डब्लू के सापेक्ष आकांक्षा किस दिशा में है, तो आप इसकी दिशा निकाल सकते हैं। तो दिशा बोलिए क्या आ जाएगी इसकी दिशा? देखिए एरो जो है आपका लोअर साइड जा रहा है, साउथ डायरेक्शन में जा रहा है। इसके बाद एरो लेफ्ट जा रहा है या राइट, आप बोलेंगे लेफ्ट साइड में, तो क्या हो जाएगा? South west direction, south west direction. Option number आपका सी जो कि करेक्ट है, दक्षिण पश्चिम, दक्षिण पश्चिम। चलिए नेक्स्ट चलते हैं। हाँ, अट्ठाईस नंबर क्वेश्चन देखते हैं क्या लिखा है। अब यहाँ पे आए मोहन जी। हाँ मोहन जी, अब देखिए मोहन क्या करेंगे। मोहन बिंदु पी से पूर्व में पंद्रह मीटर चलकर बिंदु क्यू पर पहुंचता है, फिर बाएं मुड़कर सात मीटर चलता है और बिंदु आर पर पहुंचता है। अब वह दाएं मुड़कर बारह मीटर चलता है और एस पर पहुंचता है। बिंदु एस से वह उत्तर पश्चिम दिशा में मुड़कर तेरह मीटर सीधा चलता है और बिंदु टी पर पहुंचता है। बिंदु टी से वह पश्चिम दिशा में मुड़कर पाँच मीटर चलता है और बिंदु यू पर पहुंचता है। अब वह नब्बे डिग्री वामावर्त घूमता है और आठ मीटर चलता है। हाँ, आठ मीटर चलता है और बिंदु वी पर पहुंचकर रुक जाता है। तो बताइए इसका ग्राफ कैसे बनेगा? जल्दी से एक बार फिर से रिपीट करिए क्वेश्चन और ग्राफ मुझे बताइए आप कैसे बनेगा। ग्राफ बताइए कैसे बनेगा। बहुत ही प्यारा क्वेश्चन है ये, बहुत ही प्यारा क्वेश्चन है। चलिए सॉल्व करते हैं इसको। देखिए मोहन बिंदु पी से पूर्व में पंद्रह मीटर चलकर बिंदु क्यू पर पहुंचता है। हाँ, पंद्रह मीटर पहुंचता है, बिंदु पी से स्टार्ट करता है चलकर किस दिशा में? पूर्व में। चलिए पूर्व बोलने का मतलब बाय डिफॉल्ट ये पर ही तो होगा।
पूर्व दिशा में चला दीजिए। इसके बाद दूरी कितनी तय करता है? दूरी तय करता है पंद्रह मीटर। पंद्रह मीटर दूरी तय करता है। पॉइंट पी से वह स्टार्ट करता है। पॉइंट क्यू ये रीच कैरी करता है। पंद्रह मीटर की दूरी चला। इसके बाद आगे पढ़िए क्या लिखा है। फिर फिर बाएँ मुड़कर, फिर बाएँ मुड़ता है और सात मीटर चलकर चलता है और बिंदु आर तक पहुँचता है। वह अब फाइनली are पर पहुँचा है इस समय, इस कंडीशन में। अब बताइए, ईस्ट डायरेक्शन में जा रहा है तो ईस्ट का बायां किधर हो जाएगा? नॉर्थ साइड में, करेक्ट? ईस्ट का बायां किधर हो जाएगा? नॉर्थ साइड में। तो नॉर्थ मुड़ा दीजिए, नॉर्थ मुड़ेगा। और कितनी दूरी कवर की इसने? नॉर्थ मुड़ा, इसके बाद नॉर्थ मुड़कर सात मीटर चलता है, सात मीटर चला इस और बिंदु आर पर पहुँचा, बिंदु आर पर पहुँच गया। अब वह अब वह दाएँ मुड़ता है, दाएँ मुड़कर बारह मीटर चलता है और एस पॉइंट पर पहुँचता है। अब बताइए यहाँ से वह बाएँ मुड़ेगा क्या? सॉरी, दाएँ मुड़ेगा। और दाएँ मुड़ने का मतलब हुआ नॉर्मल राइट, नॉर्मल राइट। तो इसका नॉर्मल राइट किधर हो जाएगा? ईस्ट डायरेक्शन में, करेक्ट? किधर हो जाएगा? ईस्ट डायरेक्शन में। इतनी बात समझ में आई? नॉर्मल राइट किधर हो जाएगा? ईस्ट डायरेक्शन में। और ईस्ट डायरेक्शन में मुड़ा, बारह मीटर दूरी तय की इसने, बारह मीटर दूरी तय की, पॉइंट एस पर पहुँच जाता है। क्या तरीके से एस पर पहुँच गया। बिंदु एस से, बिंदु एस से वह उत्तर पश्चिम दिशा में मुड़कर तेरह मीटर सीधा चलता है। हाँ देखिए एस पर पहुँच गया। इसके बाद एस पर तो वो पहुँच गया। एस पर पहुँचने के बाद from point S moves towards north west direction and moves कितना करेगा? तेरह मीटर स्ट्रेट चलता है। And reaches point T, and reaches point T. अब इसको भी मूव करा दो यहाँ से। बिंदु एस से उत्तर पश्चिम, नॉर्थ वेस्ट, नॉर्थ वेस्ट मुड़ा। नॉर्थ का मतलब अपर साइड एरो जाएगा, वेस्ट का मतलब लेफ्ट हैंड साइड जाएगा। चलिए हाँ, कितनी दूरी कवर करता है? आप बोलेंगे तेरह मीटर, तेरह मीटर दूरी कवर की इसने। इसके बाद सीधा चला तेरह मीटर और बिंदु टी पर पहुँच जाता है, बिंदु टी पर पहुँच गया। इसके बाद बिंदु टी से वह पश्चिम दिशा में मुड़कर पाँच मीटर चलता है और यू पर पहुँचता है, बिंदु यू पर पहुँचता है। बिंदु टी से, बिंदु टी से पश्चिम दिशा की ओर मुड़ता है, ये मुख किया इसने पश्चिम दिशा की ओर, और पश्चिम दिशा की ओर मूव करता है, बिंदु यू पर पहुंचता है, बिंदु यू पर पहुंचता है। और देखिए क्या लिखा है, कितनी दूरी कवर की इसने, बिंदु टी से वह पश्चिम दिशा की ओर मुड़ता है, पाँच मीटर चलता है, पाँच मीटर चला दीजिए, बिंदु यू पर वह पहुंच गया। अब इसके बाद देखो, अब वह अब वह 90 डिग्री वामावर्त घूमता है, है और 8 मीटर चलता है। अब यहाँ से वह 90 डिग्री वामावर्त घूमेगा, हाँ, ही टर्न्स 90 डिग्री लेफ्ट। अब यहाँ से वह लेफ्ट घूमा, लेफ्ट घुमा दीजिए, यहाँ से वह लेफ्ट घूमा और कितनी दूरी कवर की उसने, 8 मीटर की, 8 मीटर की दूरी यहाँ पे उसने कवर की। और बिंदु बिंदु वी पर वह फाइनली पहुंच गया और आके यहाँ पे वह रुक गया क्योंकि इसकी धनराशि यहाँ पे कम हो गई। ठीक है, चलिए तो अब देखिए इस कंडीशन में पूछा क्या गया है, देख लेते हैं इसकी कंडीशन क्या क्या है। पहली कंडीशन है आपकी, पहली कंडीशन है आपकी बिंदु टी और यू के बीच की न्यूनतम दूरी बताइए। What is the shortest distance. आप जो ये दूरी निकालते हैं ना, हाँ, ये आपकी हवाई दूरी होती है, शॉर्टेस्ट डिस्टेंस होती है। किसके बीच की, बिटवीन, किसके बीच की, पॉइंट टी एंड यू के बीच की। तो देखते हैं पॉइंट टी और यू कहाँ है अपना, टी अपना ये है, यू अपना ये है, इसके बीच की न्यूनतम दूरी आपको बताना है, ये तो बताना। बिंदु टी और क्यू, बिंदु सॉरी बिंदु टी और क्यू के बीच की न्यूनतम दूरी, यहाँ पे क्यू लिखा है, क्यू के बीच की न्यूनतम दूरी। बिंदु टी आपका ये है, क्यू आपका ये है, इसके बीच की न्यूनतम दूरी बतानी है आपको, बताइए। के बीच की पूरी न्यूनतम दूरी यहाँ से यहाँ तक की बतानी है। ट्रिपलेट एक मैंने लिखाया था और मैंने बताया था आपको ट्रिपलेट याद होनी चाहिए, वरना कोई बच्चा यहाँ पे अगर पाइथागोरस प्रमेय थ्योरम लगाएगा तो उसका जीवन बर्बाद है। क्यों जीवन बर्बाद है? समय ज़्यादा लगेगा। हाँ, वह यहाँ पे पहले राइट एंगल ट्रायंगल बनाएगा, पाइथागोरस प्रमेय लगाएगा, हाइपो का square is equal to perpendicular square plus base square. इससे अच्छा याद है ना, कुछ ट्रिपलेट याद कर लें। एक मैंने आपको ट्रिपलेट लिखाया था, याद होगा आपको, पाँच, बारह और तेरह का, करेक्ट लिखवाया था ना, याद आया? फ्लैशबैक में जाइए और फिर से रिमाइंड करिए। देखिए जिसमें से आपकी ऑलरेडी जो आपकी तेरह वैल्यू है, ये आपकी हाइपो अगर है तो ये कंडीशन, ये ट्रिपलेट आपका फॉलो करेगा। देखिए तेरह आपकी हाइपो जो कि बड़ी है, नाइन्टी एंगल बन रहा है, इसके सामने क्या है तेरह जो कि हाइपो बड़ी है, करेक्ट। हाइपो पहचानने का तरीका क्या होता है, नाइन्टी के सामने वाली रेखा, या फिर हाइपो रेखा आपको बड़ी दिखेगी ही, तो आप जनरली हाइपो सभी पहचान लेते हैं। पाँच बारह तेरह का ट्रिपलेट यूज कर सकते हैं। चलिए ये आपकी तेरह है, बारह, तो ये कितनी दूरी हो जाएगी आपकी पाँच मीटर, पाँच मीटर। और टी से यू के बीच की, टी से क्यू।
क्यू की दूरी पूछी गई है, टी से क्यू तक की दूरी बताइए क्या होगी। तो देखिए पाँच इतनी दूरी है, टी से आर तक पाँच और आर से क्यू तक कितनी है छः, तो दोनों को जब आप ऐड करेंगे तो फाइनली कितनी डिस्टेंस हो जाएगी, तो आप बोलेंगे बारह मीटर। कितनी? बारह मीटर। तो ऑप्शन नंबर आपको जो सी है बेटा वो करेक्ट है। सेकंड कंडीशन देखते हैं, सेकंड क्या लिखी है, बिंदु आर के सापेक्ष, किसके सापेक्ष? आर के सापेक्ष बिंदु पी किस दिशा में है? देखते हैं बिंदु आर के सापेक्ष बिंदु पी किस दिशा में है। बिंदु आर के सापेक्ष बिंदु पी जो है आपकी किस दिशा में है, ये तो लिखा है बहुत ही अच्छे तरीके से देखिए, और जिसके रिस्पेक्ट में पूछा जाए वहां से आप क्या करना है, आप एरो चला दीजिए, आप एरो चला दीजिए। बिंदु आर के सापेक्ष, तो आर के सापेक्ष पी तक एरो चलाइए। बिंदु आर के सापेक्ष जो है पी आपकी किस दिशा में है, तो आर से आप एरो चलाइए, हाँ, उसके बाद आप दिशा निकाल सकते हैं यहाँ से। हाँ, बिंदु आर के सापेक्ष पी किस दिशा में है, एरो किधर जा रहा है, आप बोलेंगे एरो जो है आपका लोअर साइड में जा रहा है, मतलब साउथ डायरेक्शन में जा रहा है। एरो लेफ्ट जा रहा है या राइट जा रहा है, एरो जो है आपका बेटा लेफ्ट जा रहा है, तो साउथ, साउथ वेस्ट डायरेक्शन आपकी करेक्ट हो जाएगी, south west direction. Option number आपका बी जो कि है बेटा करेक्ट है, साउथ वेस्ट डायरेक्शन। बाकी आपकी ये ए सी डी आपके रॉन्ग हो जाएंगे। समझ में आया? बहुत ही अच्छा क्वेश्चन था। चलते हैं नेक्स्ट। नेक्स्ट बेटा यहाँ से आपका टाइप नेक्स्ट शुरू हो जाता है। टाइप कौन सा? फिफ्थ, पांचवा टाइप। चार टाइप आपके कंप्लीट हो जा चुके हैं, जो कि चार नंबर वाला टाइप था। आप देख रहे होंगे तो ऐसा लग रहा है कि मैथ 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 पढ़ रहे हैं, ट्रिग्नोमेट्री पढ़ रहे हैं, हालांकि वो मैथ का ही पूरा टाइप फोर मैथ का ही समझो था, क्योंकि ट्रायंगल ट्रायंगल ही बना रहे थे। हाँ चलिए, अब यहाँ से आपका शुरू होता है टाइप। टाइप कौन सा डाल लेंगे आप? टाइप फिफ्थ। टाइप आपका फिफ्थ यहाँ से स्टार्टिंग होती है। और टाइप फिफ्थ जो है आपका, ये अब आपका बहुत ही टेस्टिंग है, बहुत ही मजा आएगी देखना इसमें करने में। देखिए क्या बोला गया है, यदि उत्तर पूर्व पश्चिम बन जाए, हाँ, दक्षिण पूर्व दक्षिण पूर्व उत्तर बन जाए, उत्तर दक्षिण, उत्तर जो है आपका दक्षिण पश्चिम बन जाए, और इसी प्रकार ये क्रम जारी रहे, तो बताइए पश्चिम क्या बन जाएगा।
हाँ, if north east, if north east becomes west, south east becomes north, north becomes south west and so on, ऐसी प्रक्रिया अगर चलती रहे, देन इसके बाद what will be, what will west becomes, मतलब आप बताइए पश्चिम का क्या कंडीशन निकलेगी, क्या डायरेक्शन होगी बताइए। ये जो आपका टाइप फाइव है ना, पांचवा वाला टाइप है आपका, ये क्या है, इसमें आपको डायरेक्शन जो है आपकी चेंज होगी। क्या जो आपकी डायरेक्शन है, डायरेक्शन है बेटा, Direction change concept, direction change, इसमें क्या आपको रोटेशन मेथड फॉलो करना है, क्या rotation method, hashtag rotation method को फॉलो करना है। देखते हैं क्वेश्चन में क्या दिया गया है, बहुत ही प्यारा क्वेश्चन है ये। If north east become west, अगर नॉर्थ ईस्ट को, अगर नॉर्थ ईस्ट को, नॉर्थ ईस्ट को, नॉर्थ ईस्ट को क्या कर दिया जाए, वेस्ट बना दिया जाए, क्या वेस्ट बना दिया जाए। आगे और बढ़िए, साउथ ईस्ट को, साउथ ईस्ट को, अगर साउथ ईस्ट को बिकम्स नॉर्थ बना दिया जाए, क्या नॉर्थ बना दिया जाए। आगे बढ़िए, नॉर्थ बिकम्स साउथ वेस्ट, अगर नॉर्थ को, अगर नॉर्थ को, अगर नॉर्थ को, अगर नॉर्थ को साउथ वेस्ट बना दिया जाए, क्या साउथ वेस्ट बना दिया जाए, एंड सो ऑन, यह प्रक्रिया जारी रहे तो बताइए वेस्ट बिकम वेस्ट, वेस्ट में क्या आएगा, हाँ वेस्ट बताइए। सबसे पहले आप अपने बेसिक जो क्या बेसिक जो आपका फिगर था डायरेक्शन का वो बना लीजिए। तो कुछ वो बेसिक फिगर आपका ये था, क्या यहाँ पे बना लेते हैं, यहाँ पे बेसिक फिगर क्या था, चार आपकी मेन डायरेक्शन थी, फोर जो है बेटा आपकी क्या थी मेन डायरेक्शन, ये आपकी ईस्ट थी, ये वेस्ट और ये नॉर्थ एंड दिस लास्ट ये साउथ, ये आपकी चार मेन डायरेक्शन थी, करेक्ट। इन चार मेन डायरेक्शन की कुछ सब डायरेक्शन थी, वो सब डायरेक्शन क्या थी आपकी 45 डिग्री के मल्टीपल में थी। ये एरिया आपका क्या कहलाएगा, यहाँ से यहाँ तक के एरिया पूरा कहलाएगा आपका नॉर्थ ईस्ट। ऐसे ये वाला कौन सा एरिया कहलाएगा, साउथ ईस्ट। इस वाले एरिया को आप क्या बोलोगे, साउथ वेस्ट, और इस वाले एरिया को आप बोलेंगे साउथ ईस्ट। यहाँ से यहाँ तक का पूरा एरिया जो होगा क्या कहलाएगा, नॉर्थ वेस्ट। हाँ नॉर्थ वेस्ट।
यहाँ से यहाँ तक का एरिया पूरा क्या कहलाएगा? नॉर्थ ईस्ट। ये पूरा एरिया क्या कहलाएगा? साउथ ईस्ट। यहाँ से यहाँ तक एरिया कहलाएगा आपका साउथ वेस्ट, करेक्ट। ये थी आपकी कुछ बेसिक जानकारी। हाँ, अब देखिए क्वेश्चन आपसे बोला गया नॉर्थ ईस्ट को अगर north east become north east को वेस्ट बना दिया जाए, हाँ, यदि यदि उत्तर पूर्व को पश्चिम बना दिया जाए, करेक्ट। देखिए north east become west, north east, north east become west, ठीक है। तो देखिए क्या होगा, ये कह रहा है, कहना ये चाह रहा है जो आपकी नॉर्थ ईस्ट है, है ना बेटा, ध्यान देना, अच्छे से ध्यान देना, ये आपकी जो नॉर्थ ईस्ट है इसको कह रहा है क्या बना दिया जाए? वेस्ट। इसको वेस्ट बनाने के लिए आपको कितना घूमना पड़ेगा? देखिए आप कितना एंगल घूमेंगे यहाँ पे आ जाएंगे, ये ये वेस्ट बना दिया जाए, करेक्ट। तो देखिए 45 और ये 45 45 कितना हो गया? 90, करेक्ट। तो टोटल आप कितना घूमे? 45, हाँ, और 90 को जब आप ऐड करेंगे तो कितना हो जाएगा? 135 डिग्री। क्या घूमे? एंटी क्लॉकवाइज, तब जाके आप वेस्ट बना पाए। तो ये क्या हो जाएगा? 135 डिग्री, जो कि आप क्या घूमे? एंटी क्लॉकवाइज। अब कोई बच्चा कहेगा कि, कि क्या सर हम, क्या सर हम 135 डिग्री एंटी क्लॉकवाइज घूमेंगे तभी वेस्ट पहुंच पाएंगे? ये पूछना जाहिर सी बात थी आपकी। तो देखते हैं, ये तो क्लॉकवाइज घूम लिया, एंटी क्लॉकवाइज घूम लिया। अब सेकंड आपका क्वेश्चन है कि सर अगर हम राइट साइड से जाएंगे, अभी कहाँ आप आए? एंटी क्लॉकवाइज आए, लेफ्ट साइड से आए। और दूसरे बच्चे के मन में एक डाउट आया, उसने ये कहा कि क्या हम एंटी क्लॉकवाइज घूमेंगे तभी नॉर्थ पे जा पाएंगे? अब हम देखेंगे क्लॉकवाइज फंडे से, हाँ क्लॉकवाइज फंडे से देखेंगे। देखिए अब आप अभी कहाँ पे हैं? आप बोलेंगे नॉर्थ ईस्ट में। और नॉर्थ ईस्ट से आपको वेस्ट तक आने में कितने डिग्री चलना पड़ा? देखिए 45 आपका ये हो गया, और 90 आपका ये हो गया, और 90 आपका ये हो गया, 90 90 और 45, हाँ 90 90 और 45 जब आप इसको ऐड करेंगे तो कितना हो जाएगा आप बताइए मुझे। हाँ देखिए कहने का मतलब ये, अभी आप एंटी क्लॉकवाइज घूम के आए थे, करेक्ट, हाँ कितने डिग्री घूमे? 135 डिग्री, हाँ तब आपने नॉर्थ ईस्ट को नॉर्थ वेस्ट बना दिया। अब आप कहाँ घूमेंगे? नॉर्थ ईस्ट को वेस्ट बनाने के लिए अब आप किस डायरेक्शन में घूमेंगे? क्लॉकवाइज डायरेक्शन में, ठीक है। जब आप क्लॉकवाइज डायरेक्शन में घूमेंगे तब जब ऐसे आएंगे, जब आप नॉर्थ ईस्ट क्लॉकवाइज डायरेक्शन में घूम के जब बेटा ऐसे आएंगे तब आपका कितना हो जाएगा? 225 डिग्री घूम के आए आप, कितना? 225 डिग्री, वो भी क्लॉकवाइज Direction से, हाँ क्लॉकवाइज Direction से, क्लॉकवाइज Direction से। तो यहाँ से ये रीजन निकल के आया। अब फंडा आपको समझ में आया। देखो यहाँ पे बेसिक Direction बना लो फिर से। यहाँ पे ये आपका था ईस्ट, ये वेस्ट, ये नॉर्थ, ये आपका क्या हो गया नॉर्थ, और ये साउथ। इनकी मेन Direction ये है और इनकी सब Direction क्या थी, जल्दी से बना लीजिए। ये, ये नॉर्थ ईस्ट, हाँ ये नॉर्थ वेस्ट, ये आपका जो है साउथ वेस्ट, और ये थी आपकी साउथ ईस्ट। अभी देखिए आपने यहाँ पे क्या किया, ये किया नॉर्थ ईस्ट को, हाँ नॉर्थ ईस्ट को वेस्ट बनाने के लिए एंटी क्लॉकवाइज घूमे 135 डिग्री, 135 डिग्री, ठीक है। अब बेटा इनके बीच की जो रोटेशन है ना, रोटेशन अगर आप एंटी क्लॉकवाइज इसमें घूमे हैं तो सारे में अगर एंटी क्लॉकवाइज घूमेंगे तो रोटेशन जितना घूमेंगे, जितना एंगल की वैल्यू आएगी, सबके बीच की जो डिफरेंस होगा, हाँ जितना आप घूमेंगे सबका सेम होगा, ठीक है। रोटेशन जितनी घूमेंगे ऐड करेंगे सबका सेम होगा, या आप क्लॉकवाइज घूमने, ठीक है, या एंटी क्लॉकवाइज घूमे। जब आप एंटी क्लॉकवाइज घूमे नॉर्थ ईस्ट से वेस्ट बनाने के लिए कितने डिग्री घूमे, 135 डिग्री एंटी क्लॉकवाइज, करेक्ट। और साउथ ईस्ट को जब आप नॉर्थ में जाएंगे, साउथ ईस्ट से अगर नॉर्थ में जा रहे हैं, साउथ ईस्ट कहाँ है आपका, ये साउथ ईस्ट से अगर आप नॉर्थ जा रहे हैं anti clockwise, anti clockwise कहाँ जा रहे हैं, साउथ ईस्ट से अगर नॉर्थ जा रहे हैं तब देखिए आप कितना घूमेंगे, हाँ साउथ ईस्ट से, साउथ ईस्ट से अगर आप नॉर्थ जाना चाहते हैं, हाँ साउथ ईस्ट से अगर नॉर्थ जाना चाहते हैं तो देखिए कितना घूमे आप, साउथ ईस्ट आपका ये है, ठीक। इसके बाद नॉर्थ जाने के लिए कितना घूमे, 90, हाँ 90 और पैंतीस, 90 और 45। जब आप बेटा इसको ऐड करेंगे तो फाइनली कितना घूमेंगे, 135 डिग्री एंटी क्लॉकवाइज, 135 डिग्री एंटी क्लॉकवाइज। तो बेटा इनकी जब सबकी जो बीच की डिफरेंस Distance होगी, हाँ सबकी कितनी होगी, 135 डिग्री ही होगी, वो भी एंटी क्लॉकवाइज। या आप एंटी क्लॉकवाइज घूम के आंसर दे रहे हैं या क्लॉकवाइज, ठीक है। तो जो रोटेशन आप घूमेंगे दोनों की सेम होगी। तो आप वेस्ट से एंड वेट वेस्ट से 135 डिग्री एंटी क्लॉकवाइज घूम जाइए, वही आपका आंसर हो जाएगा। तो आपका देखिए वेस्ट कहाँ पे है, आप बोलेंगे वेस्ट आपका ये है, ठीक है। और वेस्ट से, वेस्ट से 135 डिग्री एंटी क्लॉकवाइज घूम जाइए, 90 डिग्री घूमे तो साउथ में आए, और फिर 45 तो क्या हो गया finally south east, south east direction, south east direction. Option number B आपका जो कि करेक्ट है। समझ में आया? आगे क्वेश्चन करते हैं और क्लियरिटी होगी। 30 नंबर क्वेश्चन देखिए क्या लिखा है आपका।
तीस नंबर क्वेश्चन लिखा है आपका, नॉर्थ बिकम्स नॉर्थ ईस्ट। अगर नॉर्थ को, अगर नॉर्थ को नॉर्थ ईस्ट बना दिया जाए, हाँ, north east becomes north east, north को अगर नॉर्थ ईस्ट बना दिया जाए, करेक्ट। इसके बाद west becomes, west becomes north west, हाँ, वेस्ट को अगर, अगर वेस्ट को नॉर्थ, नॉर्थ वेस्ट बना दिया जाए एंड साउथ ईस्ट को बिकम्स साउथ बना दिया जाए, साउथ ईस्ट को, साउथ ईस्ट को साउथ बना दिया जाए, हाँ, एंड सो ऑन, ये प्रक्रिया चलती रहे तो साउथ बिकम्स क्या होगा? हाँ, तो फिर बताना है कि आपको साउथ बिकम्स क्या होगा। तो इनमें से किसी एक के बीच की आप डिस्टेंस निकाल लीजिए, हाँ, रोटेशन निकाल लीजिए, क्लॉकवाइज या एंटी क्लॉकवाइज ये मायने नहीं है, ठीक है। आपकी जो डिस्टेंस इसकी होगी वही आपके, जब इस पर आप रोटेशन घूमेंगे एज अ सेम आएगी। तो देखिए नॉर्थ से नॉर्थ ईस्ट को बनाने में कितना रोटेशन चलना पड़ा, आप बोलेंगे, देखिए ये आपका नॉर्थ होता है और नॉर्थ को नॉर्थ ईस्ट बनाने के लिए कितना चले आप, 45 डिग्री, और किस डायरेक्शन में चले, क्लॉकवाइज, ठीक है। चलिए 45 डिग्री चले, हाँ 45 डिग्री चले और क्लॉकवाइज, ठीक है। तो साउथ से आप 45 डिग्री जब क्लॉकवाइज घूमेंगे, साउथ से अब, अब जब साउथ से 45 डिग्री क्लॉकवाइज घूमेंगे तो किस डायरेक्शन में आ जाएंगे, साउथ ईस्ट डायरेक्शन में। साउथ से 45 डिग्री क्लॉकवाइज घूमे किस डायरेक्शन में आ जाएंगे, साउथ ईस्ट में। ये क्या हो जाएगा, साउथ ईस्ट। ऑप्शन नंबर आपका, सॉरी एरो का भी तो याद दीजिए। देखिए आप कहाँ पहले जा रहे हैं, साउथ में, करेक्ट, साउथ। और साउथ से 45 डिग्री जब आप क्लॉकवाइज आएंगे, 45 डिग्री जब क्लॉकवाइज आएंगे तो एरो देखिए कहाँ जा रहा है, हाँ गलती नहीं होनी चाहिए, एरो जो है आपका नीचे जा रहा है, साउथ में जा रहा है। इसके बाद एरो लेफ्ट जा रहा है या राइट में, आप बोलेंगे लेफ्ट में, तो क्या हो जाएगा, south west, south west. Option number आपका डी जो कि करेक्ट है। चलते हैं नेक्स्ट। नेक्स्ट आपका 31 नंबर क्वेश्चन देखिए क्या दिया गया है। यदि, हाँ अब कितना लिखा है सभी डेटा के लिखने की जरूरत नहीं है, आप किसी भी एक डेटा को लिख लीजिए, उसके बाद उसकी रोटेशन चेक कर लीजिए और जिसकी रोटेशन निकालनी है एज अ सेम प्रक्रिया उसमें भी कीजिए, आपकी रोटेशन निकल के आ जाएगी, आपकी रोटेशन निकल के आ जाएगी। किस वाले को लिख लें, इस बार लिखते हैं नॉर्थ ईस्ट को, ये वाला लिख लेते हैं, पहले ही वाला लिख लेते हैं साउथ वेस्ट। हाँ अगर साउथ वेस्ट को, south west becomes north east, हाँ north east, south west become, यदि दक्षिण पश्चिम को उत्तर पूर्व बना दिया जाए, हाँ south west becomes north east, ऐसी प्रक्रिया ये जारी रहे तो बताइए वेस्ट बिकम क्या होगा। हाँ वेस्ट बिकम्स क्या होगा बताइए। क्या कुछ नहीं करना, आपको केवल रोटेशन चेक कर लीजिए। हाँ रोटेशन चेक कर लीजिए। देखिए साउथ वेस्ट को नॉर्थ ईस्ट बना रहा है। सबसे पहले देखिए आप ग्राफ बनाइए, ये आपका east west north and south. यदि वह साउथ वेस्ट को, हाँ साउथ वेस्ट को, साउथ वेस्ट को क्या बना दिया उसने, नॉर्थ ईस्ट। हाँ देखिए अपोजिट बना दिया, अपोजिट बना दिया उसने, ठीक है। क्या कर दिया, अपोजिट बना दिया, अपोजिट कर दिया इसको, अपोजिट भी कह सकते हैं। या आप देखिए 45, 45 और ये 90, कितना हो जाएगा, 180 डिग्री। हाँ 180 डिग्री, 180 डिग्री क्या घूमे आप, क्लॉकवाइज, करेक्ट, क्लॉकवाइज। ऐसे भी आप दे सकते हैं, या तो आप डायरेक्ट कह सकते हैं साउथ वेस्ट। साउथ का अपोजिट क्या होता है, साउथ का अपोजिट होता है नॉर्थ, वेस्ट का अपोजिट होता है ईस्ट, करेक्ट, वेस्ट का अपोजिट हो जाएगा ईस्ट। तो वेस्ट का अपोजिट क्या हो जाएगा, फाइनली वेस्ट का अपोजिट हो जाएगा ईस्ट। हाँ वेस्ट का अपोजिट हो जाएगा east direction. Option number, option number आपका सी, जो कि पूर्व दिशा करेक्ट है। नेक्स्ट, नेक्स्ट है आपका 32 नंबर क्वेश्चन। देखिए क्या लिखा है 32 नंबर क्वेश्चन। साउथ, वही उस वैसा ही है क्वेश्चन रिपीट हुआ है, फिर से देख लेते हैं। South east become south west, एक ही कंडीशन लिखिए आप, south, south east, south east को अगर ये साउथ ईस्ट को साउथ वेस्ट बना दे, हाँ साउथ ईस्ट को साउथ वेस्ट बना दे और साउथ वेस्ट को become south west become north west, सारे लिखने की जरूरत नहीं है, सबके बीच की आपको रोटेशन चेक करने की जरूरत नहीं है, किसी एक की रोटेशन चेक कर लो, सारी रोटेशन सेम होगी, ठीक है। ऐसी प्रक्रिया चलती रहे तो बताइए फाइनली साउथ बिकम्स क्या होगा, क्या साउथ बिकम्स क्या होगा आपका, ये आपको बताना है। चलिए बहुत ही प्यारा क्वेश्चन, ये भी सॉल्व करते हैं इसको, कैसे सॉल्व होगा। यदि वह साउथ ईस्ट को साउथ वेस्ट बना रहा है, है ना, डायरेक्शन बनाइए पहले तो, ये आपका ईस्ट हो गया, ये वेस्ट, ये नॉर्थ एंड ये साउथ। क्या कह रहा है वो, क्या कह रहा है वो, ये कह रहा है कि ये आपका साउथ ईस्ट हो जाएगा। यदि वह साउथ ईस्ट को, यदि वह साउथ ईस्ट को साउथ वेस्ट बना रहा है, हाँ क्या साउथ ईस्ट को क्या बना रहा है वह, यदि वह साउथ वेस्ट को, साउथ ईस्ट को साउथ वेस्ट बना रहा है, साउथ ईस्ट को साउथ वेस्ट बना रहा है, है ना, साउथ ईस्ट को साउथ वेस्ट अगर ये बना रहा है तो बताइए कितना डिग्री चला, ये चला। देखिए रोटेशन आपने कौन सी वाली रोटेशन चेक कर ली, इधर से क्लॉकवाइज, हाँ क्लॉकवाइज कितना 90 डिग्री, 45 और 45 ऐड करेंगे कितना हो जाएगा? 90 डिग्री। और सीधी घड़ी की सीधी दिशा में चल रहे हैं आप क्लॉकवाइज, 90 डिग्री क्लॉकवाइज रोटेशन से चेक किया आपने। तो बताइए साउथ से जब आप 90 डिग्री क्लॉकवाइज घूमेंगे, साउथ से जब आप 90 डिग्री क्लॉकवाइज घूमेंगे तो किस डायरेक्शन में आ जाएंगे आप? वेस्ट में। साउथ से 90 डिग्री क्लॉकवाइज घूमेंगे किस डायरेक्शन में आ जाएंगे? वेस्ट में। वेस्ट, वेस्ट। आंसर नंबर आपका, आंसर नंबर आपका ए, पश्चिम, जो कि करेक्ट है। चलते हैं नेक्स्ट। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका देखिए घड़ी से रिलेटेड है थोड़ा, और एक आपका रीजनिंग में चैप्टर भी है क्लॉक, करेक्ट। चलिए वो उसमें पढ़ेंगे। थोड़ा इसमें फंडा दिया गया, देखते हैं रोटेशन, घड़ी को भी इसने रोटेट करवा दिया। आप देखते हैं कैसे रोटेट करवाते हैं, बड़ी मजा आएगी। हाँ, प्रैक्टिकल करके भी आपको दिखाएंगे इसमें। देखिए क्या दिया गया है, तैंतीस number question, thirty three number. It is three o'clock and if at this time the minute hand point towards north east, हाँ, then in which direction will be our hand be. हाँ, हाँ, घंटे की जो सुई है उसकी दिशा आपसे पूछी गई है। हिंदी मीनिंग पढ़ लेते हैं, हिंदी लैंग्वेज क्या लिखी है। एक घड़ी में तीन बजे हैं, हाँ, एक घड़ी में तीन बजे हैं। यदि इस समय, यदि इस समय मिनट की सुई उत्तर पूर्व की ओर हो तब घंटे की सुई किस दिशा में होगी। देखते बड़ा ही मजा आएगा इस क्वेश्चन करने में। एक घड़ी में तीन बजे हैं तो बताइए आपके घड़ी में तीन कैसे बजते हैं? आपकी घड़ी में तीन कैसे बजते हैं? प-, फिलहाल जो मेरे यहाँ जो घड़ी है उसमें तीन पता है कैसे बजते हैं? आपके यहाँ शायद ना बजे उसकी बात कोई बत-, जरूरी नहीं, पर मेरे यहाँ जब तीन बजते हैं तब जो मिनट की सुई होती है वह बारह पे होती है और घंटे वाली सुई तीन पे होती है। मेरे यहाँ तीन ऐसे बजते हैं। हाँ चलिए, मजाक था, आपके यहाँ भी तीन, तीन बजेंगे ऐसे ही। हाँ चलिए, हाँ घड़ी में क्या बजा है? तीन। ठीक है, ये आपकी मिनट की सुई है, ये आपकी घंटे की सुई है। तो बे-, बेटा जो मिनट की सुई है वो किस डायरेक्शन में अभी आप बोलेंगे? नॉर्थ में, करेक्ट। अभी ये आपको बेसिक प्रैक्टिकल करके ही बता रहे हैं। और घंटे वाली सुई है वो आपकी किस साइड में है अभी? एग्जैक्टली, एग्जैक्टली ईस्ट में, करेक्ट। यदि एक घड़ी में तीन बजे हैं, ठीक है, यदि इस समय, यदि, यदि इस समय मिनट की सुई जो आपकी सुई उत्तर पूर्व की ओर हो तब, अब कह रहा है इस समय, इस समय जो आपकी मिनट की सुई है ये वाली, ये किधर आ जाए? यहाँ पे, हाँ, नॉर्थ ईस्ट डायरेक्शन में, नॉर्थ ईस्ट डायरेक्शन में, करेक्ट। तो बताइए जो आपकी एक घंटे की सुई है ये किस दिशा में होगी? ये आपकी जो घंटे की सुई है ये किस दिशा में होगी? तो बेटा घंटे की सुई आपकी आ जाएगी साउथ ईस्ट डायरेक्शन में। अब इसको प्रैक्टिकल करके बताते हैं, प्रैक्टिकल करके आपको बताते हैं। सर पेन दीजिए एक, हाँ पेन।
कोई भी दे दीजिए। चलिए सर का पेन तो नहीं मिला, पर वो कह रहे हैं इससे काम चला लीजिए सर। चलिए अभी देखिए आपके घड़ी में टेन कैसे बज रहे हैं, अरे तीन कैसे बज रहे हैं। मिनट की सुई जो है आपकी, मिनट की जो सुई है आपकी ऊपर है नॉर्थ साइड में, और जो ये, ये <laughs> स्क्रू ड्राइवर है, हाँ, ये क्या है आपका घंटे वाली सुई, ये आपकी कहाँ है तीन पे। अभी आपके एग्जैक्टली तीन ऐसे बजते हैं, हाँ ऐसे सीधा ऐसे तीन बजते हैं। अब कह रहा है कि कंडीशन में क्या कह रहा है, यदि इस समय मिनट की सुई उत्तर पूर्व में हो, यदि आपकी मिनट की सुई ऐसे उत्तर पूर्व में हो, तो देखिए घंटे की सुई कहाँ चली गई, साउथ ईस्ट में, करेक्ट, साउथ ईस्ट में। यदि तीन तो ऐसे बजते हैं, अब उसने कहा यदि इस समय मिनट की सुई, मिनट की सुई आपकी नॉर्थ ईस्ट में हो, तो बेटा आपने मिनट की सुई पकड़ के थोड़ी ना ऐसे किया, अगर आप पकड़ के करेंगे भी तो टूट जाएगी, ठीक है, खराब हो जाएगी आपकी, हाँ आपकी फिर वो घड़ी खराब हो जाएगी। तो जब आप ऐसे रोटेट करिए घड़ी को, तो अब मिनट की सुई नॉर्थ ईस्ट में आ गई और घंटे की सुई कहाँ चली गई, साउथ ईस्ट में, करेक्ट। ये था प्रैक्टिकल। अब चलते हैं, सर पकड़िए, सॉरी लग गया, कोई दिक्कत नहीं, चलिए सॉरी सॉरी, चलो ये था आपका प्रैक्टिकल आम जिंदगी। अब चलते हैं निंजा टेक्निक मेंटोस जिंदगी पे, ठीक है। ये तो प्रैक्टिकल समझ लिया, तो घंटे की सुई कहाँ आ जाएगी आपकी, साउथ ईस्ट डायरेक्शन में, साउथ ईस्ट डायरेक्शन में। अब आपको ऐसा नहीं करना है, अब आपको चलना है मेंटोस जिंदगी से। हाँ चलिए अब देखिए इसकी जो पूछा गया है इसकी मेन डायरेक्शन मतलब ये है, मतलब कि इसकी जो करेक्ट डायरेक्शन है, करेक्ट डायरेक्शन जो तीन बजे का उसको ना लिखिए, ठीक है। चलो अब कैसे इसको सॉल्व करेंगे निंजा टेक्निक से। देखिए लिखा क्या गया है एक घड़ी में, ये तो आपने अभी प्रैक्टिकल करके समझ लिया, तो आप कहेंगे सर क्या मुझे घड़ी लेके जाना पड़ेगा पेपर में, हाँ, और ऐसे ही बना के फिगर को चेंज करना पड़ेगा, हाँ रोटेशन करानी पड़ेगी। अरे नहीं भाई, अब आपको ट्रिक बताते हैं ना। देखिए आप देखिए घड़ी में क्या बजा है, तीन, हाँ तीन, तो घड़ी में तीन कैसे बजता है, मिनट वाली सुई आपकी जो होगी कहाँ होगी, नॉर्थ साइड में। इसके बाद घंटे वाली सुई कहाँ होती है, ईस्ट डायरेक्शन में, ये होगी आपकी नॉर्थ में और ये होगी ईस्ट डायरेक्शन में, करेक्ट। इसकी जो डायरेक्शन दी गई इसकी, इसमें क्या बचा है, तीन, करेक्ट। इसकी जो मेन जैसे एक्चुअल में तीन बजता है, करेक्ट, वैसे आप बना दीजिए। इसके बाद ये आपकी मिनट आवर है, ये आपकी मिनट की सुई और ये घंटे की सुई। अब देखिए जो आपकी एक मिनट की सुई है, ये मिनट की सुई, हाँ मिनट की सुई। अब देखिए आपको ये नहीं करना। अब जो आपकी मिनट की सुई उसने क्या कहा है, मिनट की सुई जो बेटा आपकी कहाँ है, नॉर्थ ईस्ट में। अगर मिनट की सुई नॉर्थ ईस्ट में है तब पूछ रहा है जो आपकी ये घंटे की सुई है इस ये किस डायरेक्शन में होगी, तो तीन कैसे बचता था हमने देख लिया, पर आपको एग्जैक्ट एग्जैक्ट जो तीन बचता है वो वाला फिगर नहीं बनाना है, ठीक है। इसके बाद जो इसमें डायरेक्शन दी गई है दिशा, वो आप बना दीजिए। हाँ मतलब तीन तो ऐसे बचता है, ठीक है, तीन तो ऐसे बचता है, पर इस कंडीशन में आपको इसको नॉर्थ नहीं लिखना है, इसको क्या जो दिया गया वो आप लिख दीजिए। हाँ फिक्स डायरेक्शन मत लिखिए, जो दी गई वो डायरेक्शन लिखिए, नॉर्थ ईस्ट। यदि नॉर्थ ईस्ट हो, मिनट की सुई अगर नॉर्थ ईस्ट में हो तो घंटे की सुई कहाँ पे होगी। अब यहाँ पे करना क्या है आपको, ये चेक करना है कि जो पूछी गई डायरेक्शन है, जो पूछी गई डायरेक्शन है वह दी गई डायरेक्शन से कितना दूर है। हाँ जो आपकी पूछी गई डायरेक्शन है, ये आपकी पूछी गई डायरेक्शन है, दी गई डायरेक्शन से कितना दूर है, तो आप कहेंगे 90 डिग्री, 90 डिग्री क्या क्लॉकवाइज, 90 डिग्री क्लॉकवाइज है ना, 90 डिग्री क्लॉकवाइज। तो आप, आप, तब आप, तब आप, ये था आपका नॉर्थ ईस्ट, हाँ नॉर्थ ईस्ट, नॉर्थ ईस्ट से 90 डिग्री क्लॉकवाइज जब आप घूमेंगे तो कहाँ पे आ जाएंगे, फाइनली आ जाएंगे साउथ ईस्ट में, करेक्ट। ये था आपका मेंटोस जिंदगी निंजा टेक्निक, हाँ साउथ ईस्ट डायरेक्शन में। अब आपको ऐसा करना है, सबसे पहले इसकी जो एक्चुअल जो सही ग्राफ बनता है ऐसे बनता है, ठीक है। इसके बाद हाँ, हालांकि नॉर्थ वाली डायरेक्शन में होगी आपकी मिनट की सुई, पर आपको एडजस्ट टाइम नहीं लिखना है, ठीक है। जो टाइम दिया गया है, जैसे कि जिस डायरेक्शन में दिया गया है वो आपको लिखना है। इसके बाद देखना ये है जो आपकी पूछी गई डायरेक्शन है, जो आपकी पता लगानी वो वाली डायरेक्शन दी गई डायरेक्शन से कितना दूर है, तो देखिए 90 degree, 90 degree clockwise, correct. Next, next आपका 34 नंबर देखिए क्या दिया गया है, इसको आप करेंगे निंजा टेक्निक से ही। एक घड़ी में, एक घड़ी में 9 बजे हैं, बताइए 9 कैसे बजते हैं? मिनट की जो सुई होती है आप बोलेंगे नॉर्थ में होती है, करेक्ट, और हावर वाली सुई होती है आप बोलेंगे वेस्ट में होती है। ये आपका क्या बनना बचता है ऐसे 9, करेक्ट, ये आपका बचता है ऐसे 9। तो इसका एक्यूरेट टाइम की वैल्यू आपको नहीं लिखनी है, करेक्ट। चलिए इसके बाद एक्यूरेट टाइम आपको नहीं लिखना है। इसके बाद देखो क्या है, यदि इस समय, यदि इस समय मिनट की सुई उत्तर पश्चिम, minute hour, minute, minute hand, minute hand point towards north west, यदि इस समय मिनट की सुई आपकी कहाँ हो, नॉर्थ वेस्ट डायरेक्शन में, नॉर्थ वेस्ट डायरेक्शन में, then in which direction will be, then in which direction will the hour hand be. हाँ तब बताइए आप, तब बताइए घंटे की सुई किस दिशा में होगी? ये आपकी मिनट की सुई है, ये आपकी घंटे की सुई है। हाँ तो मैंने क्या कहा, इसकी करेक्ट वैल्यू मत लिखिए, हाँ हालांकि होगी नॉर्थ में, पर आपको करेक्ट वैल्यू नहीं लिखना है, जो डायरेक्शन दी गई है वो आपको लिख लेना है इसमें नॉर्थ ईस्ट में। तब आप देखिए घंटे की सुई पूछी गई है, तब आपको क्या करना है, जो आपकी पूछी गई डायरेक्शन है, तब आपको क्या करना है, जो आपकी पूछी गई डायरेक्शन है वह दी गई डायरेक्शन से कितना दूर है, तो आप कहेंगे 90 degree, 90 degree anti clockwise, correct, anti clockwise, 90 degree anti clockwise.
तो आप नॉर्थ वेस्ट से, नॉर्थ वेस्ट से तब आप, तब आप क्या, तब आपको क्या करना है, तब आपको करना ये है कि नॉर्थ वेस्ट से, नॉर्थ वेस्ट से 90 डिग्री एंटी क्लॉकवाइज घूम जाइए, 45 और 45 फाइनली कहाँ आ गए, 90 पे। हाँ 45 और 45 कहाँ गए, 90, 90 हो गया। इसके बाद ये डायरेक्शन क्या होती है आपकी, साउथ वेस्ट। क्या होती है बेटा, साउथ वेस्ट। ऑप्शन नंबर कौन सा मैच कर रहा है आपका, south west, option number D. फिर से रिपीट कर दे कैसे किया, एक्चुअल टाइम इसका मत लिखिए, जो दिया गया है वो वाली लिखिए। मिनट की सुई अगर इस समय 9 बजे, मिनट की 3 बजे, सॉरी क्या दिया गया टाइम, 9 बजे, हाँ 9 बजे, यदि 9 बजे मिनट की सुई जो आपकी है कहाँ है, किस डायरेक्शन में है, नॉर्थ वेस्ट में, तब बताइए घंटे की सुई की डायरेक्शन क्या होगी। तब आपको क्या करना है, दी गई जो डायरेक्शन है, हाँ जो आपकी ये गिवन डायरेक्शन है, ये देखिए जो आपकी पूछी गई डायरेक्शन है ये वाली, गिवन आपकी कौन सी डायरेक्शन है ये वाली, उसको आप भूल जाइए। सबसे पहले आइए जो आपकी पूछी गई डायरेक्शन है, पूछी गई डायरेक्शन दी गई डायरेक्शन से कितना दूर है, तो आप बोलेंगे ये बेटा क्या है, 90 डिग्री एंटी क्लॉकवाइज। तो नॉर्थ वेस्ट का 90 डिग्री जब आप एंटी क्लॉकवाइज घूमेंगे तो किस डायरेक्शन में आ जाएंगे, फाइनली आ जाएंगे आप साउथ वेस्ट डायरेक्शन में। ऑप्शन नंबर डी आपका जो कि करेक्ट है, ऑप्शन नंबर डी आपका जो कि करेक्ट है। नेक्स्ट, नेक्स्ट 35 नंबर देखते हैं क्वेश्चन, ये भी बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है, 35 36 नंबर, हाँ इसके बाद आपका नेक्स्ट लेवल शुरू हो जाएगा। दो क्वेश्चन और आपके बचे हैं। 35 नंबर क्वेश्चन में देखिए आपको क्या दिया गया बेटा, 35 नंबर क्वेश्चन में देखिए आपको क्या दिया गया, बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है ये, और इस क्वेश्चन में आपको दो बार आपको माइंड को टिक टिक कराना है। चलिए, एक घड़ी में साढ़े दस बजे हैं, हाँ एक घड़ी में साढ़े दस बजे हैं, साढ़े दस बेटा ऐसे ही तो बजते हैं, मिनट की सुई जो होती है वो आपकी 6 पे होती है, हाँ साढ़े दस कुछ ऐसे बजते हैं आपके, करेक्ट, साढ़े दस आपके कुछ ऐसे बजते हैं। तो थोड़ा सा हाईलाइट करके और मोटा कीजिए ताकि आपको अच्छे से समझ में आए, करेक्ट। साढ़े दस, एक घड़ी में अगर साढ़े दस बजे हैं, करेक्ट, एक घड़ी में अगर आपके साढ़े दस बजे हैं, एक घड़ी में साढ़े दस बजे हैं, यदि इस समय घंटे की सुई उत्तर की, हाँ उत्तर की ओर है, हाँ घंटे की सुई जो है आपकी कहाँ है, उत्तर की ओर।
एक घड़ी में, एक घड़ी में बेटा साढ़े दस बजे हैं, साढ़े दस बजे हैं, यदि इस समय, यदि इस समय घंटे की सुई उत्तर की ओर हो, या आपकी जो घंटे की सुई है कहाँ हो बेटा? उत्तर की ओर, नॉर्थ, हाँ नॉर्थ डायरेक्शन में। अगर इस समय घंटे की सुई कहाँ हो? नॉर्थ डायरेक्शन में हो, हाँ नॉर्थ डायरेक्शन की ओर हो, तब बताइए। इसके बाद एक सिचुएशन और दी है इसने कंडीशन, देखिए बेटा वो क्या है। तो डेढ़ बजे, तो डेढ़ बजे घंटे की सुई किस दिशा में होगी बताइए। डेढ़ कैसे बजता है? कुछ इस प्रकार बजता है, हाँ। तब डेढ़ बजे घंटे की सुई, अब बेटा आपको मिनट की सुई नहीं पूछी गई है, हाँ, घंटे की सुई कब होगी, कहाँ पे होगी, किस डायरेक्शन में होगी। दो बार आपने टिक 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 कर लिया, अब देखते हैं इसका फाइनली आंसर क्या होगा। हाँ फाइनली आंसर क्या होगा। टिक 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 चल के आ गए हैं कहाँ पे, एक घड़ी में साढ़े दस बजे हैं, बजा दिया साढ़े दस, कुछ इस प्रकार बनते हैं, बजते हैं साढ़े दस आपके कुछ इस प्रकार बनते हैं। ये आपका ओरिजिन है, कॉमन पॉइंट है। इसके बाद बेटा आपसे पूछा क्या गया है, साढ़े दस बजे, यदि साढ़े दस बजे जो आपकी, यदि साढ़े दस बजे, यदि इस समय साढ़े दस बजे, यदि इस समय सुई जो आपकी घंटे वाली सुई है उत्तर की ओर है, घंटे वाली सुई आपकी अगर उत्तर की ओर है तो बताइए डेढ़ बजे, हाँ डेढ़ बजे घंटे की सुई किस दिशा में होगी। डेढ़ कुछ ऐसे बजता है। तब देखिए आपको आप मिनट की सुई का आपका डायरेक्शन नहीं पूछेगी, घंटे की सुई। तब आपको देखिए ये वाली आपको वैल्यू निकालनी है। हाँ तो मैंने क्या बताया था, मैंने ये बताया था पूछी गई डायरेक्शन दी गई डायरेक्शन से कितना दूर है। हाँ पूछी गई डायरेक्शन दी गई डायरेक्शन से कितना दूर है, तो आप बोलेंगे 90 डिग्री, 90 डिग्री, हाँ 90 डिग्री टिक टिक करके पहुंच गए क्लॉकवाइज, हाँ 90 डिग्री क्लॉकवाइज। तो बेटा नॉर्थ से, हाँ नॉर्थ से आप 90 डिग्री जब क्लॉकवाइज घूमेंगे, हाँ 90 डिग्री जब आप क्लॉकवाइज घूमेंगे तो किस डायरेक्शन में फाइनली आप पहुंच पाएंगे, तो आप बोलेंगे सर हम तो पहुंच गए ईस्ट डायरेक्शन में। कहाँ? ईस्ट डायरेक्शन में। ऑप्शन नंबर आपका सी जो कि पूर्व दिशा करेक्ट है। टिक टिक किया टू टाइम पहुंचे कहाँ? ईस्ट डायरेक्शन में। और इस कंडीशन में आपको देखना है, ये आपकी मिनट की सुई की डायरेक्शन नहीं पूछी गई बेटा, आप पूछी गई घंटे की सुई किस दिशा में होगी। सॉल्व करने का तरीका क्या है, बेसिक मेथड आपको यूज नहीं करना, घड़ी आपको लेके नहीं जानी है, करेक्ट, घड़ी आपको लेके ही नहीं जानी है। करना क्या है आपको मेंटो जिंदगी से करना है। पूछी गई डायरेक्शन दी गई डायरेक्शन से कितना दूर है, तो आप बोलेंगे ये डायरेक्शन सर, हाँ सर 90 डिग्री क्लॉकवाइज दूर है, तो आप नॉर्थ से 90 डिग्री क्लॉकवाइज घूमेंगे, फाइनली कहाँ आप आएंगे, वेस्ट डायरेक्शन में, करेक्ट, जो कि आपका आंसर नंबर बी आपका पूर्व करेक्ट है, ईस्ट डायरेक्शन में पहुंच गए।
नेक्स्ट चलते हैं, आपका ये फिफ्थ नंबर का लास्ट क्वेश्चन है। फिफ्थ टाइप जो आपका चल रहा है ये आपका लास्ट क्वेश्चन है। इसमें भी करते हैं टिक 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 टका टिक। चलते हैं। एक घड़ी में साढ़े चार बजे हैं, हाँ एक घड़ी में साढ़े चार बजे हैं, तो बेटा बताइए साढ़े चार अच्छा बजते कैसे हैं? मिनट की जो सुई होती है आपकी, मिनट की जो आपकी सुई होती है वो एक्चुअल कहाँ पे होती है? आप बोलेंगे सिक्स पे, करेक्ट? कहाँ? सिक्स पे। यदि आपकी घड़ी में साढ़े चार बजे हैं, यदि आपकी घड़ी में, अब आपकी क्या मेरे घड़ी में साढ़े चार भी ऐसे बजते हैं भाई, हाँ, if you don't mind and kind your information, आपको कुछ बताया जा रहा है नया, फिर से थोड़ा देखिए। साढ़े चार आपके कुछ इस प्रकार बने हैं बजे, ठीक। अब देखिए आपको यहाँ पे करना क्या है, मेंटोस ज़िंदगी का यूज़ कर रहे हैं तो कुछ अलग हटके करना पड़ेगा। एक घड़ी में साढ़े चार बजे हैं तो कुछ ऐसे बज गए। इसके बाद यदि इस समय घंटे की सुई दक्षिण पश्चिम की ओर हो, हाँ साउथ वेस्ट, घंटे की सुई कहाँ हो? घंटे की जो आपकी सुई है, घंटे की सुई दक्षिण, हाँ दक्षिण पश्चिम में हो, साउथ वेस्ट, हाँ ये क्या है आपका साउथ वेस्ट, साउथ वेस्ट, आ हा हा टिक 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 का। When which when in which direction will the minute hand, अब आपको मिनट हैंड की मिनट वाली जो सुई है उसकी डायरेक्शन आपसे पूछ ली गई, बताइए सर क्या होगा? हाँ चलिए हम बताते हैं ना, दक्षिण पश्चिम की ओर हो तो मिनट की सुई किस दिशा में होगी? तब आपकी जो मिनट की सुई है वो किस दिशा में होगी, ये डायरेक्शन आपसे पूछी गई है। करना क्या है आपको, दी गई पूछी गई डायरेक्शन दी गई डायरेक्शन से कितना दूर है, पूछी गई डायरेक्शन दी गई डायरेक्शन से कितना दूर है, तो आप बताइए, बहुत ही प्यारे तरीके से बताना। हाँ मेंटोस ज़िंदगी चल रहे हैं तो पूछी गई डायरेक्शन दी गई डायरेक्शन से कितना दूर है, 45 डिग्री। और क्या 45 डिग्री बेटा घड़ी की सीधी दिशा में क्लॉकवाइज, करेक्ट, 45 डिग्री घड़ी की दिशा में, घड़ी की सीधी दिशा में क्लॉकवाइज। तब बताइए आपका, हाँ 45 डिग्री घड़ी की दिशा में टिक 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 टिक, कहाँ आ गए आप 45, तो साउथ वेस्ट से बहुत ही मज़ा आ रही है टिक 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 करने में। हाँ चलिए ऐसा ही मज़ा कर करके क्वेश्चन को सही करना है और पता ही नहीं चले कि बोरिंग का भी महसूस हो रही है, हेक्टिक होना ही नहीं है। South west, south west direction आपकी क्या होगी ये, और बेटा साउथ वेस्ट से जब आप 45 डिग्री क्लॉकवाइज घूमेंगे, हाँ साउथ वेस्ट जब आप 45 डिग्री क्लॉकवाइज घूमेंगे तो किस डायरेक्शन में आ जाएंगे बताइए, बहुत ही प्यारे तरीके से टिक टिक करते हुए कहाँ पे आ जाएंगे आप, वेस्ट में। हाँ।
वेस्ट डायरेक्शन में। कैपिटल डब्ल्यू लिख दें, स्मार्ट तरीके से आप कहाँ पहुँच जाएंगे? वेस्ट, जो कि आपका आंसर नंबर सी पश्चिम करेक्ट है, टिक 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 करते हुए। ठीक है, बहुत ही अच्छा क्वेश्चन था, फिर से रिपीट कर दें। यदि आपकी घड़ी में साढ़े चार बजे हैं, हाँ साढ़े चार कुछ इस प्रकार बनते हैं, यदि इस समय जो आपकी घंटे की सुई है बेटा, घंटे की सुई, घंटे की सुई की दिशा कहाँ है? दक्षिण पश्चिम, हाँ south west, south west direction में है की ओर हो, तब मिनट की सुई किस दिशा में होगी आपसे ये पूछा गया है। हाँ बहुत ही प्यारे तरीके से आपने बता दिया कहाँ पे 45 डिग्री क्लॉकवाइज है, 45 पूछी गई डायरेक्शन, दी गई डायरेक्शन से कितना दूर है, आपने रोटेशन चेक किया टिक टिक करते हुए, हाँ जब आपने टिक टिक किया तो 45 डिग्री क्लॉकवाइज आ गए, तो आप साउथ वेस्ट से 45 डिग्री क्लॉकवाइज जब घूमेंगे, 45 डिग्री जब क्लॉकवाइज घूमेंगे कहाँ पे आ जाएंगे आप? वेस्ट। ऑप्शन नंबर आपका सी जो कि करेक्ट है। अब बेटा यहाँ से आपका टाइप नेक्स्ट शुरू होता है। In morning a person was performing yoga with his, हाँ हैंड इसके नीचे रहेंगे, उल्टा कराएंगे और इमेजिन करेंगे क्या क्या होगा। योगा भी करवाना पड़ेगा आपको, तभी क्वेश्चन सही से कर पाएंगे। चलिए, तो टाइप जो आपका फिफ्थ है, पांचवा नंबर यहाँ से होता है बेटा फिनिश। हाँ बहुत ही प्यारा टाइप था ये। और मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में। वीडियो को लाइक शेयर एंड चैनल को सब्सक्राइब जरूर करिएगा। शेयरिंग की स्कोरिंग आपसे ही बढ़ेगी, ठीक है, तो शेयरिंग पे थोड़ा ध्यान दीजिएगा। बाकी बैकअप प्रैक्टिस रिवीजन करते रहना, सीक्वेंस से क्लासेस आपको देखनी है। बाकी मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में, तब तक के लिए till then good bye, love you all, take care.